हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून, नमस्कार, जय हिंद, राधे राधे, जोहार। मैं आपका जीएस एजुकेटर रोहित कुमार स्वागत करता हूं UP Adda247 पे। तो जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि रोज की भांति हम लोग फिर से जुड़े हैं दोपहर दो बजे, और आपको पता है कि वीडियो की जो पेपर है ना वो नवंबर में संभावित है, याद रखिएगा, है ना, नवंबर में हो सकता है संभावित है, क्योंकि धरना प्रदर्शन हो रहा है तो सरकार थोड़ी सी हो सकता है उस रिजल्ट करे आपके एग्जाम को लेकर थोड़ा सिंसियर हो, क्योंकि उनतीस तारीख को धरना प्रदर्शन होने वाला है लखनऊ में वीडियो एग्जाम को लेकर, क्योंकि यार दो हज़ार अठारह में पेपर कैंसिल हुआ, अब सोचो दो हज़ार अठारह से बाईस पहुंच गए, चार साल पांच साल कितना इंतजार करे इंसान, है ना, तो इसलिए धरना प्रदर्शन होने वाला है, तो आप याद रखिएगा मेरे भाई। चलिए देखें, शुरुआत करेंगे। आज देखते हैं कि आज जो पच्चीस क्वेश्चन है, पच्चीस सवाल जो हम रोज देखते हैं वो क्या रहने वाला है। अगर अभी तक आपने Adda247 का ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो इस ऐप को जरूर डाउनलोड करें और डाउनलोड करते हुए मैक्सिमम फायदा उठाएं, ठीक है। और अगर आप पहली बार UP Adda247 पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मेरे भाई। चलिए आज संभावित प्रश्नों की श्रृंखला जो नंबर नाइन है देखते हैं सब, जिसमें पच्चीस सवाल आप देखते हो। सवाल नंबर वन क्या कहता है, ये आपके लिए होमवर्क था, आपको याद होगा, ये मैंने आपको होमवर्क दिया था कि भाई mud soil is found in which part of the Uttar Pradesh, कि माड मिट्टी उत्तर प्रदेश के किस भाग में पाई जाती है, northern UP, southern UP, eastern UP, western UP. तो माड मिट्टी की अगर मैं बात करूं उत्तर प्रदेश के किस भाग में है ये, तो सदर्न में है। किधर है? दक्षिणी उत्तर प्रदेश में। किसमें मेरे भाई? दक्षिणी उत्तर प्रदेश में, याद रखिएगा। माड मिट्टी आमतौर पर उत्तर प्रदेश के दक्षिणी भाग में पाई जाती है और माड मिट्टी में बेसिकली सिलिका सात परसेंट, बालू, आयरन है, एल्युमिनियम है, और इस प्रकार की मिट्टी में कृषि करना कठिन होता है। लेकिन फिर भी इस प्रकार की मिट्टी में जो खेती देखने को मिलेगी आपको, खासकर तो तरबूज वाली जो खेती है जो खासकर बलुई मिट्टी में देखने को मिलता है, तो क्या होगा, है ना। नेक्स्ट की बात की जाए, आज सवाल नंबर वन कहता है मेरे भाई कि फरवरी दो हज़ार इक्कीस में भारत के वित्त मंत्री ने डैश तक कर योग्य आय और डैश तक विवादित आय वाले करदाताओं के लिए एक विवाद समाधान समिति डीआरसी की स्थापना की गई थी। तो जो पैसे रखे गए हैं वो कितने रखे गए हैं कि पांच लाख से एक लाख, दस लाख या दो लाख, बीस लाख या पांच लाख, पचास लाख या दस लाख। क्वेश्चन नंबर एक। तो आप देखोगे कि फरवरी दो हज़ार इक्कीस में भारत के वित्त मंत्री ने जो रखा है मेरे भाई, तो वो पचास लाख है।
50 लाख तक कर योग्य आय और 10 लाख तक की विवादित आय वाले करदाताओं के लिए एक विवाद समाधान समिति की स्थापना की है, डीआरसी की स्थापना की है। ठीक है, विवाद समाधान समिति का गठन 50 लाख रुपए और विवादित आय जो देखोगे कि भाई आपकी आय विवादित मतलब क्या है कि चाहे आप गलत तरीके से कमाए हो, तो विवादित आय 10 लाख रुपए तक की कर योग्य आय वाले करदाताओं के लिए किया जाएगा। केंद्रीय बजट 2021-22 में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आयकर निर्धारण मामलों को पुनः आरंभ करने की समय सीमा को 6 साल से घटाकर अब 3 साल कर दिया है। ठीक है, चलिए ऋषभ जी क्या बात है मेरे भाई। अनूप, नेक्स्ट की बात करें, देखो सर कहता है सर अपशिष्ट पानी पर शोधन की प्रक्रिया को सामान्यतः हम किसकी प्रशोधन कहते हैं? The process of waste water treatment is commonly called which types of treatment? Microbe, sewage, pollutant, bacteria. Question number 2। नमस्ते ऋषभ जी, क्या हाल है भाई? तो आप देखोगे कि जो अपशिष्ट पानी है, जो वेस्टेज है, वो अपशिष्ट पानी प्रशोधन की प्रक्रिया किसे प्रशोधन कहते हैं? तो जो गंदे नाली का पानी है, जो सीवेज है, जो नदियों में जाया करता था वो सीवेज, उस नदियों को सुरक्षित रखने के लिए ये टेक्निक अपनाई गई है, ये टेक्निक अपनाई गई है। तो क्या भाई, गंदे नाले का पानी, अपशिष्ट पानी प्रशोधन, that means the process of waste water treatment is commonly called sewage treatment. यानी अपशिष्ट पानी प्रशोधन की प्रक्रिया को आमतौर पर घरेलू अपशिष्ट पानी प्रशोधन कहा जाता है। पानी की सफाई, पानी निकाय में प्रवेश करने या पुनः उपयोग करने से पहले प्रदूषकों को, प्रदूषकों को हटाने की एक प्रक्रिया है। मोनू जी क्यों मिस किया बच्चे? मैं तो बिल्कुल रेगुलर पढ़ा ही रहा हूं आपको, है ना। आ जाओ नेक्स्ट। मूसी नदी निम्नलिखित में से किस किस सहायक नदी है? Musi river is a tributary of which of the following rivers? Kaveri, Godavari, Krishna, Mahanadi. Question number 3। BSSC CGL, अच्छा क्या बात है, शानदार। बताओ जरा जल्दी क्या होगा, बताओ क्या होगा। अरे आसान सवाल है, बताओ ना। ये कृष्णा की सहायक नदी है। मूसी कहाँ? मूसी देखा जाए तो ये हैदराबाद से किनारे है, हैदराबाद इसके किनारे है जो कृष्णा की सहायक है। किसकी सहायक है? कृष्णा की सहायक है। तो मूसी नदी तेलंगाना से होकर बहने वाली दक्कन के पठार की एक प्रमुख नदी है जो कृष्णा नदी की सहायक है। मूसी नदी को कई नाम से जानते हैं, मुसिनूरू, मूसा या मुचुकुंडा। हैदराबाद शहर मूसी नदी के किनारे है। हैदराबाद शहर मूसी नदी के किनारे है, याद रखिए। Next, Atharvaveda is a collection of which खंड? अथर्ववेद कितने खंडों का एक कलेक्शन है, संग्रह है? बीस, दस, पंद्रह, पांच। क्वेश्चन नंबर चार, बीस, दस, पंद्रह, पांच क्या होगा? तो आप अथर्ववेद की बात करें मेरे भाई, तो अथर्ववेद में बीस खंडों का एक संग्रह है। कितने? बीस खंडों का एक संग्रह है। कितने? तो बीस खंड का एक कलेक्शन है, संग्रह है, याद रखेगा, ठीक है। नेक्स्ट, अथर्ववेद बीस खंडों का संग्रह, आपको याद होगा कि अथर्ववेद में भूत प्रेत टोना टोटका जा, जादू टोना तंत्र मंत्र सब कुछ इसमें है, और ये सबसे अंतिम में लास्ट में लिखा गया चौथा वेद है ये, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और फिर अथर्ववेद, ठीक है। नेक्स्ट, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के अनुसार इनमें से किससे, किसके पास बिना वसीयतनामा के मरने वाली हिंदू महिला की संपत्ति पर पहला अधिकार होगा? मतलब सवाल क्या कहा कि अगर मान लो किसी महिला की संपत्ति है, अगर वो अपना वसीयतनामा नहीं बना पाई है तो उसके मरने के बाद जो उसकी संपत्ति है, एसेट्स हैं, वो किनके नाम पे ट्रांसफर होंगी? उसके पति के कानूनी वारिस का, उसके पति का, उसके पिता के कानूनी वारिस का, या उसके माता पिता का? क्वेश्चन नंबर पांच। सर आपसे जुड़े रहने का इंडिया में बहुत मदद मिली, thank you, thank you Anand. बेटा बीएससीसी के लिए आप रात वाली आठ बजे वाली क्लास ना मत जो छोड़िए, आठ बजे वाली क्लास ज्वाइन कर लो, वो बहुत फायदा होगा आपको। बताओ क्या होगा, क्या है भाई? देखो उसके पति का, अब जाहिर सी बात है भाई, जब महिला के पास संपत्ति है, महिला की डेथ हो जाती है तो उसका हस्बैंड ही तो है, उसका पति ही तो है, है ना? क्या होगा, उसका पति ही तो है। हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के अनुसार बिना वसीयतनामे के मरने वाली हिंदू महिला की संपत्ति पर उसका पहला अधिकार उसके पति का होगा। हिंदू, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम दो हज़ार पाँच को हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन में लिंग भेदभाव पूर्ण प्रावधानों को हटाना अभिनीत था, तो याद रखिएगा ये किसका, पति का है।
ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट। ओक या बलूत के पेड़ के फल को क्या कहते हैं? शाहबलूत, कोलानट, मैकाडामिया, एकॉर्न या बलूत का फल। क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो मोनू जी फायदा है ना, जुड़े हो तो बताओ। तो ओक या बलूत के पेड़ की बात करें तो इसमें हम एकॉर्न बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एकॉर्न बोलते हैं या बलूत का फल बोलते हैं। थैंक यू मोनू, है ना। तो क्या भाई एकॉर्न या बलूत का, देख रहे हो कैसा दिखता है ये, ओपन दिखता है ये, है ना, ओपन दिखता है बच्चे, ठीक है। नेक्स्ट, 2011 की जनगणना के अनंतिम जनसंख्या योग के अनुसार भारत में देश की कुल बाल जनसंख्या में ग्रामीण बाल जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? क्वेश्चन नंबर सात, पचपन दशमलव दो तीन प्रतिशत, चौहत्तर दशमलव जीरो पांच प्रतिशत, उन्यासी दशमलव जीरो तीन प्रतिशत या बासठ दशमलव चार पांच प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर सात। खुश रहिए मनीष जी। अच्छा ये बताओ आप लोग रेगुलर क्यों नहीं आते हो यार? आज तो कम से कम बच्चा आया, रेगुलर क्यों नहीं आते, फिर आप लोग गायब कहाँ हो जाते हो? गुड इवनिंग मनीषा जी। तो क्या भाई चौहत्तर दशमलव जीरो पांच प्रतिशत। और याद रखिएगा वीडियो वाले पेपर में ऐसे सवाल आपको देखने को मिलेंगे पीएससी में। हाँ मनीषा जी बिल्कुल, कोशिश हमारी यही होती है कि आपको कम से कम क्वेश्चन आपको रिपीट कराएं ताकि आप कुछ नया सीख पाओ, है ना। नेक्स्ट, 2011 की जनगणना के अनंतिम जनसंख्या योग के अनुसार भारत में देश की कुल बाल जनसंख्या में ग्रामीण बाल जनसंख्या का चौहत्तर दशमलव जीरो पांच प्रतिशत है। और भारत में लिटरेसी भी कितना, चौहत्तर प्रतिशत के आसपास है, चौहत्तर प्रतिशत के आसपास है, है ना। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन एक मत्स्य ग्रहण उपनिवेश था जिसका उपयोग प्राचीन भारत में रोमन ग्रीको रोमन के साथ व्यापार करने के लिए एक बंदरगाह के रूप में उपयोग किया जाता था? बदामी, अरिकामेडु, लोथल या तुला पुरुषंदाना। क्वेश्चन नंबर आठ। अरे बिल्कुल साक्षी जी क्यों गुड आफ्टरनून ना बोले, बताओ, आपसे बताओ। मोहित बिल्कुल कोई ऐसा सेशन नहीं है जो मैं शेयर ना करता हूं आपको। तो भाई क्या है ये अरिकामेडु। अब बताओ ये अरिकामेडु कहां पता है? ये तमिलनाडु में। अरिकामेडु कहां है? तमिलनाडु। कहां भाई अरिकामेडु कहां पे? तमिलनाडु, याद रखियो। तो अरिका अरिकामेडु पांडिचेरी में एक प्राचीन रोमन व्यापार केंद्र तटीय बस्ती है। तो सर पौंडीचेरी कहां है? तो पौंडीचेरी या पुडुचेरी पुडुचेरी ये तमिलनाडु में, कहां पे? तमिलनाडु में है, ठीक है। तो पुडुचेरी कहां है? तमिलनाडु, याद रखिएगा, कहां पे? तमिलनाडु, है ना। नेक्स्ट, अरिकामेडु पौंडीचेरी से तीन किलोमीटर दक्षिण में भारत के पूर्वी समुद्र तट कोरोमंडल तट पे है। और कोरोमंडल तट यानी अगर आप इंडिया का ये मैप देखें आप, तो ये वाला जो क्षेत्र है ये यहां से आंध्र प्रदेश से नीचे का जो भाग है ये हम कोरोमंडल तट कहते हैं। क्या कहते हैं? ये कोरोमंडल तट कहते हैं। और आंध्र प्रदेश से यहाँ वेस्ट बंगाल तक इसे उत्तरी सरकार तट कहते हैं। क्या कहते हैं? उत्तरी सरकार तट कहते हैं, उत्तरी सरकार तट कहते हैं, है ना, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, भारत का चुनाव आयोग देश में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव का रक्षक है। भारत के संविधान में किस अनुच्छेद में इसकी स्थापना का प्रावधान है? Question number nine. Good afternoon Satyam. तो भारत का चुनाव आयोग की बात करें तीन सौ चौबीस, तीन सौ छब्बीस में क्या है? एडल्ट सफरेज। एडल्ट सफरेज यानी जो आप अठारह वर्ष में जो वोटिंग की जो प्रावधान की गई है भारत में तीन सौ छब्बीस में। तीन सौ बावन क्या है? बाह्य आक्रमण, बाह्य आक्रमण के आधार पर इमरजेंसी। और एक सौ दस क्या है? मनी बिल। क्या है भाई? मनी बिल है। अरे कुछ नहीं साक्षी जी, क्यों डर लग रहा है सो बताओ तो, क्यों डर लग रहा है? कोई ऐसा कोई क्वेश्चन है कि बिल्कुल कहीं दूसरे ग्रह से आए हुए क्वेश्चन पूछ रहा है? यही सब सारे क्वेश्चन आ रहे हैं बिल्कुल कॉमन। आप वो गलती मत कर देना ओवर कॉन्फिडेंस में, या फिर ज्यादा नेगेटिव मत लेना, ठीक है। तो पार्ट पंद्रह में इसकी चर्चा की गई है, पार्ट पंद्रह में इसकी चर्चा है, याद रखिएगा, ठीक है। अनुच्छेद तीन सौ चौबीस भारत के चुनाव आयोग के संबंध में प्रावधान से संबंधित है, जो भारत में संघ राज्य के चुनाव का आयोजन कराता है, पंचायत, नगरपालिका और राज्य विधान परिषद के चुनाव को छोड़कर। नेक्स्ट, जनवरी उन्नीस सौ इकतीस में महात्मा गांधी के जेल से रिहा होने के बाद कांग्रेस नेताओं ने आगे की कार्रवाई के लिए योजना बनाने हेतु किस शहर में बैठक की है? सूरत, इलाहाबाद, कलकत्ता, लाहौर। क्वेश्चन नंबर दस। बिजली मिस्त्री ये क्लास बंद हो, बिजली मिस्त्री किसे कहते हैं भाई? भाई मिस्त्री नहीं है वो, असिस्टेंट है, एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट है, है ना। इसीलिए बिल्कुल बदल लो। अड़तीस लाख अड़तीस हजार सैलरी है मेरे भाई, थर्टी एट थाउजेंड सैलरी है, जितना एक कलर का नहीं है, जितना एक कलर का सही नहीं है, जितना एक कलर का सैलरी नहीं है।
है ना, याद रखिएगा। तो बैठक कहाँ होता है? ये इलाहाबाद में होता है, क्योंकि आप क्लर्क बनोगे कितने सैलरी उठाओगे? अड़तीस हजार सैलरी तो छियासी हजार तक जाएगा। तो कहाँ भाई? इलाहाबाद में, याद रखिएगा, ठीक है। तो जनवरी उन्नीस सौ इकतीस में महात्मा गांधी के जेल से रिहाई के बाद कांग्रेस नेताओं ने आगे की कार्रवाई की योजना बनाने के लिए इलाहाबाद में बैठक की और गांधी जी ने नमक तोड़ने के लिए दांडी में अपना नमक बनाकर साबरमती आश्रम से अपना दांडी मार्च शुरू किया था बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को। ग्रुप डी है ना, सत्रह अटेम्प्ट किए थे, क्या बात है। जो ग्रुप डी में नौकरी कर रहे हो ना भाई, जो मुंबई, दिल्ली, गुवाहाटी जाओगे ना, उससे लाख गुना बढ़िया जॉब है ये, क्योंकि आप तो अपने घर से दूर रहोगे। ये तो घर की नौकरी है मेरे भाई, ये तो घर की नौकरी है। न्यायमूर्ति डैश को 24 अप्रैल 2021 से भारत के सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया। किसे? Justice U U Lalit, Kuttiyil Mathew Joseph, Nuthalapati Venkataraman, justice D Y Chandrachud. Question number ग्यारह, बताइए। वीडियो का पेपर कब होगा? उम्मीद है नवंबर में होने की उम्मीद है, ठीक है। अब देखो कहां गलती कर रहे हो, ये 2021 पूछ रहा है, आप यूजी ललित लगा रहे हो, ये 2022 है। तो एनवी रमना साहब है जो अड़तालीसवें हैं। आज जस्टिस यूयू ललित की स्थापना यानी शपथ समारोह है, जो चौहत्तर दिन तक काम करेंगे, और पचासवां जो होगा वो जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़, यानी जो अगले चीफ जस्टिस बनेंगे वो कौन बनेंगे? जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ बनेंगे। कौन बनेंगे? जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ बनेंगे, याद रखिएगा, ठीक है। तो जस्टिस उदय उमेश ललित 27 अगस्त को देश के उन उनचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ लिए, यानी आज ही के दिन।
दो महीने दो हफ्ते यानी कुल पचहत्तर दिन तक काम करेंगे और फिर जस्टिस यू यू ललित 9 नवंबर को रिटायर होंगे। इसके बाद देश के पचासवें मुख्य न्यायाधीश जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ पद पर रहेंगे और फिर ये 10 नवंबर 2025 तक रहेंगे, लंबे समय तक, दो साल तक। पैट का पेपर कब होगा? अक्टूबर में, ठीक है, कब होगा? अक्टूबर में। आगे देखिए, आर्सेनिक का रासायनिक सूत्र क्या है? The chemical formula of arsenic is A R, A S, A C, A N. Question number बारह, बताओ क्या होगा? The chemical formula of arsenic, arsenic का रासायनिक सूत्र क्या है? तो आर्सेनिक का रासायनिक सूत्र ए एस, क्या है? ए एस। आर्सेनिक एक ऐसा तत्व जो आर्सेनिकोसिस को बनाता है और ये डब्ल्यू एच ओ के द्वारा कहा गया भैया आर्सेनिक और फ्लोराइड सबसे ज्यादा पानी को प्रदूषित करती है, सबसे ज्यादा पानी को प्रदूषित करती है। मोनू जी, या तो आप रात आठ बजे वाले क्लास में रेगुलर रहिए। अभिजीत सिंह, पैट की बैच रात आठ बजे चलती है, या फिर पैट के लिए एक बैच शुरू हो रहा है तीस अगस्त से पेड में, आप वहां ज्वाइन कर लीजिए। राजीव राम किस देश के एक पेशेवर टेनिस खिलाड़ी हैं? Slovakia, Australia, UK, USA. Question number तेरह बताओ। तो राजीव राम यूएसए के खिलाड़ी, देख रहे हो राजीव राम कहां के? यूएसए के खिलाड़ी हैं। भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या को कौन बढ़ा सकता है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, संसद, प्रधानमंत्री और कैबिनेट मंत्री। क्वेश्चन नंबर चौदह। और याद रखिएगा अभी दो पैंतालीस पे, दो पैंतालीस पे दस वन लाइनर हैं, दस वन लाइनर। तो भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या को राष्ट्र कौन? संसद। राष्ट्रपति की संख्या, सॉरी सुप्रीम कोर्ट के जज की संख्या, उनके सैलरी, उनका टेन्योर, सब कौन करेगा? पार्लियामेंट। इनको शपथ नियुक्ति कौन दिलाएगा? तो राष्ट्रपति। नियुक्त कौन करेगा? राष्ट्रपति। ठीक है।
पूर्व भारतीय फुटबॉल कप्तान सुनील छेत्री निम्नलिखित में से किस टीम के लिए 2021 में खेले हैं? Chennaiyin FC, North East United FC, FC Goa या Bengaluru FC football club. Question number 15। चलिए, तो रात 8 बजे वाले क्लास पर रहिए ना सर आप, तैयारी तो जबरदस्त होगी ही होगी। तो पूर्व भारतीय फुटबॉल खिलाड़ी की बात करें, बेंगलुरु एफसी, सुनील छेत्री पहले फुटबॉलर जिनको अब कहें मेजर ध्यानचंद अवार्ड मिला है, मेजर ध्यानचंद अवार्ड मिला है, मेजर ध्यानचंद अवार्ड मिला है, है ना। नेक्स्ट, तो पूर्व भारतीय फुटबॉल कप्तान सुनील छेत्री 2021 में बेंगलुरु एफसी के लिए खेले और गोल मशीन के नाम से मशहूर सुनील छेत्री भारतीय फुटबॉल में सबसे ज्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी हैं। मकरा विलाक्कू त्योहार भगवान अयप्पा के किस पवित्र उपवन में मनाया जाता है, वह कहाँ है? तेलंगाना, केरल, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक। क्वेश्चन नंबर 16 बताइए। अच्छा, ग्रुप डी में आया था। तो बच्चे मकर विलाक्कू त्योहार भगवान अयप्पा के लिए कहां पे है? केरल में। भगवान अयप्पा का मंदिर कहां पे देखने को मिलेगा? केरल में देखने को मिलेगा मेरे भाई। तो मकर विलाक्कू केरल राज्य में मकर संक्रांति पर आयोजित एक वार्षिक उत्सव है। मकर विलाक्कू केरल में मकर संक्रांति पर सबरीमाला, जो अयप्पा मंदिर है ना, वो सबरीमाला अयप्पा मंदिर में आयोजित किया जाता है। कहां पे? सबरीमाला। तो सबरीमाला मंदिर कहां पे? केरल में है। सबरीमाला मंदिर कहां है? केरल में है। नेक्स्ट, पेट्रोलियम में निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक आंतरिक दहन इंजन और रिफाइनरियों के हिस्सों में क्षय का कारण बन सकता है? सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, गंधक। क्वेश्चन नंबर 17। तेलंगाना कैसे लगा दिया आप लोग? तो पेट्रोलियम में निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक आंतरिक दहन इंजन और रिफाइनरियों के हिस्सों के क्षय का कारण बन सकता है? सल्फर है। कौन है भाई? गंधक है, सल्फर है, याद रखिएगा। तो पेट्रोलियम में गंधक आंतरिक दहन इंजन और रिफाइनरियों के हिस्से में क्षय का कारण बनता है, जो H two S O four sulphuric acid का उपयोग पेट्रोलियम में शोधन में सल्फर और अन्य यौगिकों को हटाने के लिए करते हैं, और सल्फ्यूरिक एसिड का उपचार ठीक है, H two S O four क्या होगा भाई? H O two S O four. निम्नलिखित में से कौन सा अंतरराष्ट्रीय स्मारक एवं स्थल दिवस 2021 का विषय है? साझा संस्कृति, साझा विरासत और साझा जिम्मेदारी, ग्रामीण परिदृश्य, हेरिटेज एंड क्लाइमेट या जटिल अंतित, जटिल अतीत विविध भविष्य, complex past diverse futures. Question number 18 बता भाई। और आज रात याद रखिएगा अठारह सौ सत्तावन का रिवोल्ट पढ़ने हम लोग, 1857 का रिवोल्ट, ठीक है बच्चे, क्या पढ़ रहे हैं? 1857 का रिवोल्ट पढ़ रहे हैं। तो क्या होगा? कॉम्प्लेक्स पास्ट डाइवर्स फ्यूचर पूछ रहा है 2021 का, और जो आप बता रहे हो ऑप्शन नंबर सी साक्षी जी, ये 2022 का है, ये 2022 का है। जो सवाल पूछा गया वो 2021 का पूछा गया, और जो आप बता रही हैं, अनूप ने भी बताया सी, वो आपका 2022 का है। तो विश्व धरोहर दिवस कब मनाते हैं? 18 अप्रैल को हर साल मनाते हैं, याद रखिएगा। तो अंतर्राष्ट्रीय स्मारक एवं स्थल परिषद 1982 से 1982 से 18 अप्रैल को मनाने की घोषणा की गई है, ठीक है। नेक्स्ट, कौन अनुपजाऊ भूमि का मुख्य कारण है? Which of the following is the main cause of bad lands? अल्प वर्षा, मृदा अपरदन, अत्यधिक वन आवरण, खुले में शौच। क्वेश्चन नंबर 19 बताओ। तो आप देखोगे अनुपजाऊ भूमि का मुख्य कारण क्या है? सॉइल इरोजन, मृदा अपरदन। क्योंकि मिट्टी कट जाती है ना, मिट्टी झर जाती है, मिट्टी बसती ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट, तो अनुपजाऊ भूमि एक प्रकार का सूखा भूभाग है जहाँ नरम तलछटी चट्टानें और मिट्टी से भरपूर मिट्टी बड़े पैमाने पर नष्ट हो जाती है। Next, C H three C H two H सूत्र वाले यौगिक का नाम क्या है? What is the name of the compound having the formula C H three C H two O H? Ethanol, acetic acid, chloroform, methane. Question number 20 बताओ। तो C H three O C H two O H की बात करें तो ये इथेनॉल है। क्या ये इथेनॉल है? क्या है? इथेनॉल है। क्या भाई? इथेनॉल है, याद रखियो। इथेनॉल जिसका उत्पादन गन्ना, मक्का, गेहूँ इत्यादि के लिए किया जा सकता है, जिनमें स्टार्च की मात्रा होती है या कार्बोहाइड्रेट।
कार्बोहाइड्रेट की मात्रा ज्यादा होती है, ठीक है। Poverty and un British rule in India पुस्तक के लेखक, कितने बार पढ़ो, कितने बार पढ़ा है बताओ, देख लो। मेरा गलत कैसे गलत हो रहा है? तो poverty and un British rule in India की बात करें, दादा भाई नौरोजी, आपको याद होगा इन्होंने ड्रेन थ्योरी दिया था। ड्रेन थ्योरी जिसको हिंदी में कहते हैं धन का निष्कासन, धन का निष्कासन। क्या कहते हैं? धन का निष्कासन। क्या कहते हैं? धन का निष्कासन, याद रखिएगा। पहला। दूसरा, आप देखोगे इन्होंने सबसे पहले नेशनल इनकम की बात की, राष्ट्रीय आय की बात की। लिबरल पार्टी से चुने चुनकर जाने वाले पहले भारतीय थे जो ब्रिटिश संसद में चुने गए थे, ब्रिटिश संसद में चुने गए थे, ठीक है। तो दादा भाई नौरोजी ने poverty and un British rule in India पुस्तक लिखी थी। दादा भाई नौरोजी लोकप्रिय रूप से भारत के ग्रैंड ओल्ड मैन कहते हैं। तो ब्रिटिश संसद के चुने जाने वाले पहले भारतीय जो किस पार्टी से थे? लिबरल पार्टी से थे। किससे थे? लिबरल पार्टी से थे, ठीक है। नेक्स्ट देखो बच्चे, द्वारम वेंकट स्वामी नायडू निम्नलिखित में से कौन सा संगीत वाद्य यंत्र बजाते थे? वायलिन, वीणा, सारंगी, नास्वरम, मैंडोलिन। क्वेश्चन नंबर 22। चलिए बताओ भाई, बताओ जल्दी बताओ। तो देखोगे द्वारम वेंकट स्वामी नायडू जो बजाते थे वो वायलिन था, सारंगी था। धन निष्कासन सिद्धांत, हाँ साक्षी जी आपने पूरा कहानी लिख दिया बिल्कुल, है ना। तो आप देख सकते हो ये सारंगी। तो द्वारम वेंकट स्वामी नायडू सारंगी वादक थे, संभवतः यह दर्शाने वाले पहले व्यक्ति थे कि सारंगी का उपयोग कर्नाटक संगीत के साथ साथ वीणा जैसे अन्य पारंपरिक वाद्य यंत्रों को बजाने के लिए किया जा सकता है, ठीक है। चलो आगे देखें, नेक्स्ट डैश प्राचीन भारत का एक बंदर महत्वपूर्ण बंदरगाह था, कौन? ताम्रलिप्ति, अहिछत्र, चंपा, श्रावस्ती। क्वेश्चन नंबर 23। चलिए बताइए, तो आप देखोगे कि प्राचीन भारत का एक महत्वपूर्ण बंदरगाह शहर कौन है? ताम्रलिप्ति, जो कहां है? श्रीलंका में क्या? ताम्रलिप्ति श्रीलंका है क्या? भाई श्रीलंका जब जाएगा खुद सोचो तो फिर प्राचीन भारत कैसे बोलोगे? प्राचीन भारत कैसे बोलोगे बताओ? तो ताम्रलिप्ति कहां है? बंगाल की खाड़ी के तट पर, बंगाल की खाड़ी के तट पे, पश्चिम बंगाल के पास, जो रूपनारायण नदी के करीब है, रूपनारायण नदी के करीब है श्रीलंका। अब देखो चंपा लगा रहे हो, आप खुद सोचो कि अहिच्छत्र, चंपा, श्रावस्ती ये कहां पे? ये भूमि है, ये भूमि वाले क्षेत्र हैं। श्रावस्ती उत्तर प्रदेश, चंपा, अहिच्छत्र, काम्पिल्य। तो बंदरगाह कैसे लगा दोगे बताओ, कैसे लगा दोगे ये तीनों बंदरगाह? ये महाजनपद आपको याद होगा, सोलह महाजनपद था, है ना। आप निम्नलिखित में से किस महासागर से रिंग ऑफ फायर को संबद्ध करेंगे? Pacific, Indian, Atlantic, Arctic. Question number चौबीस। तो अब देखा जाए कि भाई रिंग ऑफ फायर की बात करें तो ये प्रशांत, पैसिफिक ओशियन, प्रशांत महासागर, जो सबसे बड़ा महासागर है, सबसे बड़ा महासागर, लार्जेस्ट ओशियन। तो सबसे बिजी अटलांटिक, सबसे बिजी, और तीसरे नंबर पे इंडियन, फिर सदर्न या अंटार्कटिका और फिर आर्कटिक, ये ठीक है। रिंग ऑफ फायर में कई ज्वालामुखी विस्फोट और भूकंप आते हैं, जिसे रिंग ऑफ फायर कहते हैं, जिसे रिंग ऑफ फायर कहते हैं, ठीक है। भारत सरकार द्वारा महिला सबलीकरण हेतु राष्ट्रीय नीति की घोषणा किस वर्ष की गई थी? क्वेश्चन नंबर पच्चीस। और याद रखना कि यूपीपीसीएल की वैकेंसी जो आई है अभी भी स्टिल फील हो रहा है यूपीपीसीएल, तो मौका मत चूकिएगा यूपीपीसीएल का फॉर्म भरने में। अगर आप ग्रेजुएट हैं और अगर आप चाहते हैं उत्तर प्रदेश के बिजली विभाग में जॉब करना, भाई बहुत रॉयल जॉब है, अड़तीस हजार सैलरी है, घर की नौकरी है, तो जरूर फिल करिए फॉर्म। तो दो हज़ार एक में, कब? दो हज़ार एक में, याद रखिएगा दो हज़ार एक में। तो ये आ रहा आज का सेशन, अभी मिलेंगे दो पैंतालीस पे, एक छोटा सा सेशन है यूपीपीसीएल की जीके के लिए, जुड़िएगा जरूर। और फिर से बता दें कि आप इसका फायदा जरूर उठाइए, कूपन कोड लगाकर आप जुड़िए हमारे साथ।
ऊर्जा बैच में। ऊर्जा बैच कितने बजे है? ये थ्री पीएम पे होती है रेगुलर हमारी क्लास, जरूर जुड़िए ऊर्जा बैच। और अगर आप यूपी में कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, पैट की तैयारी कर रहे हैं, तो पैट के लिए एक बैच आ रहा है, तो आशीर्वाद बैच, ये तीस तारीख से शुरू है। आप यहां अपने आप को एनरोल कर सकते हो। अगर आप दोनों की तैयारी करते हैं मेरे भाई, तो दोनों की तैयारी करते हैं तो आप यूपी एग्जाम का महापैक लेकर आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे साथ। मौका अच्छा है, हमारे साथ जुड़िए, खासकर ऊर्जा बैच में जबरदस्त तरीके से तैयारी करवाएंगे, ठीक है। और ये रहा आपके लिए होमवर्क आज कि भाई निम्न समितियों में से कौन चुनाव सुधार से संबंधित नहीं है? तारकुंडे, सरकारिया, इंद्रजीत, दिनेश गोस्वामी समिति। ये आज का होमवर्क आपका है। मोहित, आप जाना सरकारी नौकरी पे, वहां मिल जाएगा आपको यूपीपीसीएल का, ठीक है। बाकी बात मैं लिंक शेयर कर दूंगा आपको। तो ये आपके लिए होमवर्क रहा। तो ज्वाइन कैसे करना है, पेड पीटी क्लास कब कब चलता है? रोहित जी पीटी क्लास शाम को आठ बजे मेरी चलती है जीके की, लेकिन एक नया बैच शुरू हो रहा है, वो बैच आशीर्वाद बैच है। कौन सा? आशीर्वाद बैच पैट की, किसमें? पेड पे। तो आप गूगल पे आके अड्डा टू फोर सेवन सर्च करोगे, जैसे सर्च किया मैंने, अब देखो ये सरफेस खुल के आया, इस पे क्लिक करेंगे। और अगर आप यूपीपीसीएल की बैच फिल करते हो, क्योंकि बारह सितंबर लास्ट डेट है यूपीपीसीएल, बारह सितंबर लास्ट डेट है, तो आप सीधा आइए ऊर्जा बैच, ऊर्जा बैच सर्च करना, क्योंकि तीन दिन क्लास हुई, आज तीसरी लेक्चर है हमारी। देखो ये यूपीपीसीएल आज तीसरा लेक्चर है, ठीक है। तो आप आराम से इस बैच में ज्वाइन कर सकते हो मेरे भाई, आराम से इस बैच में ज्वाइन कर सकते हो। व्यू ऑफर करके देखोगे, अब देखो यहाँ कूपन कोड मांगेगा, प्राइस कितने हैं, पांच हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए प्राइस दिखा रहा होगा आपको। तो आराम से यहाँ पे कूपन कोड डाल देना वाई पांच सौ बावन, वाई पांच पांच दो। जैसे कूपन कोड डालोगे ना, देख रहे हो ये तेरह सौ उन्यासी रुपया सतहत्तर पैसा पड़ता है, तेरह सौ उन्यासी रुपए सतहत्तर पैसे, मतलब मान के चलो तेरह सौ अस्सी रुपए। किस कूपन कोड से? वाई पांच सौ बावन के कूपन कोड से। अगर आपके पास अड्डा का ऐप होगा और उस ऐप के जरिए इस बैच को परचेज करते हैं तो वहां आपको करीब करीब पचास रुपए और कम हो जाएंगे क्वाइन से। और अगर आप पैट की तैयारी करते हो तो पैट की तैयारी कर लिए मैंने मेरे भाई, सर्च कर सकते हो आशीर्वाद बैच। देखो देखो आशीर्वाद बैच है ना।
देखो आशीर्वाद बैच दिख रहा है, A S H I R V A D Ashirwad batch. जैसे आशीर्वाद बैच दिखेगा यहां पे क्लिक कर देना और मात्र नौ सौ रुपए लगेंगे आशीर्वाद बैच की। कितने? मात्र नौ सौ रुपए। कूपन कोड क्या डालना? वाई पांच सौ बावन। ऐसे तो इसका प्राइस तीन हजार नौ सौ निन्यानवे है। कितने? तीन हजार नौ सौ निन्यानवे। देख रहे हो कितना प्राइस हो गया? नौ सौ उन्नीस रुपए, नौ सौ उन्नीस रुपए सतहत्तर पैसा, यानी नौ सौ उन्नीस रुपया सतहत्तर पैसा। ये कौन? आशीर्वाद बैच। तो कूपन कोड क्या है? वाई पांच सौ बावन। तो जुड़िए हमारे साथ, चाहे वो आशीर्वाद बैच हो, चाहे पीटी के लिए, चाहे यूपीपीसीएल के लिए बैच, ऊर्जा बैच हो, या अगर आप दोनों की तैयारी करते हैं या उत्तर प्रदेश में कोई और एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं जो वैकेंसी आए, तो आप यूपी का महापैक लेके ज्वाइन कर सकते हैं, है ना, याद रखिएगा। चलिए, सेशन अच्छा लगा तो लाइक करके जाना। अभी मिलते हैं दो पैंतालीस पे इवेंट है, तब तक के लिए थैंक यू, शुक्रिया।